विधि जो ये है यानी family law, ये धर्म परिवार है ना, धर्म परिवार रीति रिवाज अगर बात करें तो है ना, रिवाज से संबंधित है। तो अगर कोई मान लेते हैं कि आपका जो धर्म परिवार है, परिवार पर ये सब कुछ परिवार पर एक परिवार पे लागू होता है। समाज है तो समाज का जो निर्माण होगा है ना, वो एक परिवार से होगा। बहुत सारे परिवार होंगे वहां पे तो एक समाज का निर्माण करता है और समाज का संस्कार का निर्माण होता है, ये भी होता है। लेकिन जहां पे बहुत सारे परिवार हैं वहां पे विवाद जो है, लड़ाई झगड़ा होना आम बात है। ऐसा नहीं है कि कोई परिवार है तो वहां पे लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, बिल्कुल होगा, है ना। तो उस होता है पारिवारिक न्यायालय। पारिवारिक न्यायालय उसी को जो है यहाँ पे के लिए बनाया जाता है। और यह जो होता है वो जिला न्यायालय से अलग होता है। ये पारिवारिक न्यायालय जो होता है ना, जो आपका जिला न्यायालय है उससे अलग होता है, ठीक है। अब जब मान लेते हैं परिवार में बहुत सारे लोग रहते हैं तो किसी से किसी से मतलब अगर बात करें तो कुछ ना कुछ समस्या उत्पन्न हो सकता है। पारिवारिक न्यायालय में जो होता है सबसे पहले यहाँ जो आता है वो आता है विवाह, है ना, विवाह। अब देखें कि विवाह जो संबंधी बातें हैं तो उससे क्या क्या हो गया, तो वो हो गया विवाह करना, है ना, उसके बाद तलाक लेना, विवाह होगा तलाक भी होगा, तलाक भी होगा, हो सकता है ऐसा समस्या उत्पन्न। समस्या को देखते हुए पारिवारिक न्यायालय बनाया गया कि आखिर एक परिवार में क्या क्या समस्या हो सकता है। परिवार के लोग हैं, उनका शादी होगा तो विवाह करना उसके लिए कानून है। अगर किसी तरह का विवाद उत्पन्न हुआ तो तलाक लेगा, उसके लिए कानून है। बच्चा गोद लेना, बच्चा गोद लेना, बच्चा नहीं है किसी को एडॉप्ट करना चाहते हैं, बच्चा को हिस्सा देना, ये सारा जो है यहां पे को हिस्सा पारिवारिक लॉ का ही पार्ट है, ठीक है। तो ये जितना आप देख रहे हैं ना एक परिवार में कि क्या उत्पन्न हो सकता है, समस्या क्या उत्पन्न हो सकता है। कोई आदमी बच्चा को गोद लेगा, कोई व्यक्ति बच्चा को हिस्सा नहीं देना चाहेगा, कोई जो है बेटी को हिस्सा नहीं देना चाहेगा, लेकिन पारिवारिक लॉ जो है, family law जो है, इसी तरह के विवाद को खत्म करने के लिए। आप अपनी जो है पत्नी से तंग आके उससे तलाक लेना चाहते हैं, है ना, आपके लिए जो विवाह करना चाहते हैं कोर्ट में, जो कोर्ट मैरिज करते हैं, वो विवाह का भी वहाँ पे नियम है, तरीका है, वहाँ से आप अपना शादी जो है वो कर सकते हैं। तो हर तरह का कानून जो है यानी एक तरह से यहाँ पे मौजूद है एक परिवार के लिए, ठीक है। अब यदि कोई भी मान लेते हैं सदस्य की मृत्यु हो जाती है, मान लेते हैं कोई व्यक्ति है परिवार का जो सदस्य है, उसकी अगर मान लेते हैं मृत्यु हो जाती है, तो मृत्यु होने के बाद, ठीक है, मृत्यु होने के बाद उस संपत्ति को कितना हिस्सा में बांटा जाएगा, तो ये सारा family law का ही पार्ट है, family law का ही पार्ट है कि संपत्ति का कितना हिस्सा होगा, किसी व्यक्ति के मरने के बाद उस संपत्ति को कितने तरह से बांटा जा सकता है। जितने जो है जो family law है, है ना, सभी धर्म के family law अलग अलग होते हैं। अब ये बात यहाँ पे समझना है कि ये जो सभी धर्म की बात यहाँ पे हुई, तो इस धर्म में सबके जो लॉ है, कानून है, उसको एक तरह से जो है उसका अलग नियम है, और सबका जो है पारिवारिक जो न्यायालय है, न्यायालय तो एक ही है लेकिन नियम अलग अलग है, और उस नियम को Follow करने के बाद उस हिसाब से उसका जजमेंट होगा, ठीक है। अब जैसे आज जो यानी उत्तराधिकार किस तरह से लागू होता है, हम एक उसकी बात करते हैं, फिर आगो हम, आगे हम आपको बताते हैं कि ये धर्म से जो है कैसे अलग है। तो उत्तराधिकार अधिनियम में जो है सबसे पहले अगर बात करें हिंदू की, है ना, तो हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम है, और हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में हिंदू के लिए है, और ये अगर आप बौद्ध धर्म से हैं, है ना, तो वही कानून है, जैन धर्म से हैं, है ना, या सिख हो, तो इसके लिए जो है ना एक कानून है। अब ऐसा नहीं कि मुस्लिम मुस्लिम के लिए जो है मुस्लिम पर्सनल लॉ है, ठीक है, और उसके अलावा मतलब जो अधिनियम है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ है, और इसके साथ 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 जो है यहाँ पे कि ऐसे मामले जहाँ पे संपत्ति का विशेष है ना, जो संपत्ति है आपका, कुछ ऐसे राज्य हैं जैसे बंगाल हैं, चेन्नई हैं, मुंबई हैं, ठीक है, तो वहाँ मान लेते हैं संपत्ति है तो वहाँ पे एक अलग कानून का दायरा है। इसके बारे में हम कभी डिटेल से आपको संपत्ति के बारे में बताएंगे। ये भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम जो है 1925 से बाद किया जाएगा। अब भारतीय, आपके मन में ऐसा सवाल आएगा कि भारतीय उत्तराधिकार अधिनियम 1925 जो है उसमें बहुत सारे कंडीशन हैं, है ना, तो वो हम आपको कभी डिटेल से बताएंगे। लेकिन ये दोनों पर जो है यानी मुस्लिम के लिए आ, ये कानून है। अब बहुत ऐसे होंगे जो जानना चाहते हैं मुस्लिम पर्सनल लॉ के बारे में, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के बारे में भी कि डिटेल क्या है। देखिए ये यहाँ पे जो है संपत्ति के अधिकार की बात कर रहे हैं, है ना, और हिंदू में परिवार है, हिंदू परिवार की अगर बात करें और जो मान लेते हैं मुस्लिम के जो जनरेशन है, तो जो हिस्सेदारी है उसके लिए कुछ अलग अलग नियम है दोनों के धर्म में। लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि जो कानून है वो उसमें बहुत ज्यादा का फर्क है। अब बेटा है तो हिस्सा तो लेगा ही, हक तो होगा ही, हाँ, लेकिन कुछ नियम अलग अलग हैं, वो नियम भी हम डिटेल से बताएंगे। और जो एक तरह से यहाँ पे अगर बात करें, लेकिन जो मुस्लिम उत्तराधिकारी के कानून है, पारिवारिक लॉ है, देखिए मुस्लिम कानून में जो संपत्ति का वितरण होता है, जो संपत्ति का वितरण होता है वो दो तरह से किया जाता है। एक होता है देखें प्रति व्यक्ति, है ना, एक होता है यहाँ पे, यहाँ पे प्रति पट, प्रति पट्टी। सुन्नी जो कानून है, है ना, सुन्नी कानून में ये प्रति व्यक्ति जो है होता है, मतलब इसमें क्या होता है सुन्नी कानून में कि जितने भी वंशज हैं उत्तराधिकार में, जितने भी पूर्वजों का जो भी संपत्ति है, जैसे पैतृक संपत्ति है, ancestral प्रॉपर्टी है, और जितने वंशज हैं उसका इसमें समान अधिकार होगा, ठीक है। इसके वारिस के संख्या पे निर्भर करता है, लेकिन अधिकार समान होगा। लेकिन यहाँ पे जो एक तरह से जो सिया कानून है वहां पे क्या होता है यहाँ पे कि ये पट्टी मतलब एक तरह से शाखा की तरह जो है वो वितरण होगा। बारिशों के बीच जो है एक तरह से वो शाखा के अनुसार वो वितरित किया जाएगा। यहां भी अगर देखें शाखा संबंधित व्यक्तियों की संख्या पे ही निर्भर करता है कि उसमें कितना संख्या है।
लेकिन जो मुस्लिम कानून है, अगर उसमें महिलाओं की महिलाओं की बात करें तो जो मुसलमान पुरुषों और महिलाओं के अधिकारों के बीच कोई अंतर नहीं बनाते हैं। अपने पूर्वजों का जो है मृत्यु पे कोई भी बेटे और बेटी दोनों की विरासत से मिली संपत्ति कानूनी उत्तराधिकार बनने से जो है उसको नहीं रोका जा सकता। जो भी विरासत से संपत्ति प्राप्त हुआ है ना, तो उसका कानूनी अधिकार जो है वो बेटी का भी होगा और बेटा का भी होगा यहाँ पे। और जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि जो महिला उत्तराधिकार है, है ना, उत्तराधिकार है, तो उसका जो हिस्सा होगा ना वो पुरुष उत्तराधिकार से, है ना, पुरुषों से आधा होता है। मतलब अगर एक तरह से अगर बात करें कि जो इतना बड़ा प्लॉट है, अब ये जो है यानी इसमें देखें, ये अगर एक पुरुष को प्राप्त हुआ है तो इसका जो आधा होगा यानी ये पार्ट ये महिला का होगा। बस इसको ऐसे समझ सकते हैं। आशा करते हैं आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे। अगर आपका किसी भी प्रकार का सवाल है, समस्या है, आप हमें comment करके, ईमेल करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।